हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। Find the approximate value of f of 2.01 where f x equal to four x square plus five x plus two. अब इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करेंगे बड़े ध्यान से देखना है। सबसे पहले देखो हमें फंक्शन क्या दे रखा है, f x equal to four x square plus five x plus two. दूसरा काम क्या करना है, जो भी हमें फंक्शन दे रखा हो ना उसका डेरिवेटिव निकाल लो। डेरिवेटिव क्यों निकालते हैं, जो भी हमारी ये डेसिमल वैल्यू होती है ना, स्मॉल वैल्यू होती है, उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें डेरिवेटिव की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे क्या निकलेगा, एफ डैश एक्स, तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, फोर टू जा एट एक्स और प्लस में फाइव। ये आ गया मेरे पास डेरिवेटिव। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन पे, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, एफ ऑफ 2.01। इसको ब्रेक करके कैसे लिख सकते हो, f of two plus zero point zero one लिख सकते हो या नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इसको अगर मैं कंपेयर करूं f of x plus delta x से, तो मुझे किस किस की वैल्यू चाहिए, एक तो एफ एक्स की वैल्यू चाहिए, एक एफ ऑफ डेल्टा एक्स की वैल्यू चाहिए। इसको अगर मैं ब्रेक करूं, ओपन करूं इसको, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, एफ एक्स प्लस में डेल्टा एफ एक्स। ध्यान से देख लो, बस ये चीज समझ लो, क्वेश्चन आ जाएगा। F of x plus delta x है, इसको ओपन करेंगे तो f x plus delta f x, इन दोनों का सम हमारा क्या कहलाएगा, एफ ऑफ 2.01 का सॉल्यूशन। तो सबसे पहले हम एफ ऑफ एक्स निकालते हैं। यहाँ पे एक्स को कंपेयर करें तो एक्स की वैल्यू क्या है, टू, तो यहाँ पे एफ ऑफ टू निकाल लो पहले। एफ ऑफ टू किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पे फोर इंटू टू का square plus five into two और प्लस में टू। तो यहाँ पे क्या आ गया, टू का स्क्वायर फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, प्लस में फाइव टू जा टेन प्लस टू, तो कितना आ गया बच्चों, ट्वेंटी एट आ गया यहाँ पे। ये बात क्लियर हो गई। अब चलते हैं अपना डेल्टा एफ एक्स की वैल्यू निकालने पे। डेल्टा एफ एक्स की वैल्यू किस तरीके से निकलेगी, हमारा जो डेल्टा एफ एक्स होता है वो किसके इक्वल होता है, मैंने इंट्रोडक्शन के अंदर बताया था, एफ डैश एक्स और इंटू में delta x. Delta f x किसके इक्वल होगा, f dash x into delta x के। इसको सिंप्लीफाई कर लो यहाँ पे, तो एफ डैश एक्स कितना है बच्चों हमारा, एट एक्स प्लस फाइव, तो यहां पे क्या पुट करेंगे हम, eight x plus five, eight x plus five, और ये क्या है हमारे पास, डेल्टा एक्स। तो डेल्टा एक्स की वैल्यू क्या है हमारी, जीरो पॉइंट जीरो वन, तो यहां पुट कर लेंगे मल्टीप्लाई में जीरो पॉइंट जीरो वन। यहां पे एक्स की वैल्यू टू पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, eight multiply two plus five multiply zero point zero one, eight two जा सिक्सटीन और फाइव ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन की जीरो पॉइंट जीरो वन से मल्टीप्लाई करो तो यहां पे ये क्या हो जाएगा मेरा जीरो पॉइंट टू वन। ये आ गया मेरे पास, किसकी वैल्यू आ गई, डेल्टा एफ एक्स की। तो बस यहां पे पुट कर देनी है हमें। एफ एक्स की वैल्यू क्या आई थी, ट्वेंटी एट, और ये क्या आ गया जीरो पॉइंट टू वन, दोनों को ऐड कर दो, ट्वेंटी एट पॉइंट टू वन आ गया मेरा आंसर।
Find the approximate value of f of 5.001 where f x equal to x cube minus seven x square plus fifteen. हमारे पास क्या है, एक फंक्शन दे रखा है एफ एक्स जिसकी वैल्यू क्या है x cube minus seven x square plus fifteen. इसकी हेल्प से हमें एफ ऑफ 5.001 निकालना है। अगर डायरेक्टली हमें एफ ऑफ 5 निकालना होता तो एक्स की जगह 5 पुट करते आंसर आ जाता, बट यहाँ पे डेसिमल वैल्यू है, इसको कैसे सिंप्लीफाई करेंगे देखो। सबसे पहला काम मैंने बताया है एफ एक्स लिखो, जो भी फंक्शन दे रखा है x cube minus seven x square plus fifteen. इसका डेरिवेटिव करूं तो f dash x is equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे three x square minus seven two जा फोर्टीन एक्स और फिफ्टीन का हो गया हमारा जीरो। अब सबसे पहले इसको ब्रेक करो एफ ऑफ 5.001 को, इसको कैसे ब्रेक करके लिख सकता हूं मैं, f of five plus zero point zero zero one ये लिख सकता हूं या नहीं। अब इसको कंपेयर अगर मैं करूं f of x plus delta x से, तो बच्चों x की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पे 5 और डेल्टा x की वैल्यू क्या हो गई हमारी 0.001। ये तो कंपेयर कर लोगे इस आसानी से आप। अब देखो सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, पहले x इक्वल टू फाइव पे देखते हैं हमारा फंक्शन क्या रिजल्ट देता है। तो f of five is equal to यहाँ पे 5 का क्यूब माइनस में सेवन इंटू फाइव का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन। क्या आया, 5 का क्यूब क्या हो गया 125 माइनस फाइव का स्क्वायर 25, 25 की 7 से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो ये क्या हो गया 175 और प्लस में 15। यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा माइनस का 35, क्योंकि नेगेटिव वैल्यू बड़ी है। 125 और 15 क्या हो गया 140, 175 में से 140 गया तो माइनस का 35। एफ ऑफ 5 की वैल्यू आ गई आपके पास, ठीक है। हमें किसकी निकालनी है, f of x plus delta x की, तो यहाँ पे लिख लो f of x plus delta x. इसको अगर मैं ओपन करूं तो क्या हो जाएगा f x plus delta f x, ठीक है। अब एफ एक्स की वैल्यू क्या थी, हमने अभी अभी निकाल लिया माइनस का 35 प्लस में delta f x, delta f x को क्या लिख सकता हूं मैं, f dash x into delta x. कोई भी फंक्शन है अगर उसका हमें क्या करना है, स्मॉल पार्ट निकालना है, तो वो क्या होगा, उसका डेरिवेटिव इनटू में डेल्टा एक्स। अब देखो कैसे होगा, माइनस का 35 प्लस में एफ डैश एक्स कितना निकला था हमारे पास, three x square minus fourteen x into में डेल्टा एक्स कितना है 0.001, यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा लो, इसको सिंप्लीफाई कर देना है बस। देखते हैं माइनस का 35 प्लस में यहाँ पे x की वैल्यू क्या थी 5, 5 का स्क्वायर 25, 25 की 3 से मल्टीप्लाई 75 माइनस 5 पुट करेंगे 14 5 जा क्या हो गया 70, मल्टीप्लाई में 0.001। देखते हैं आगे क्या आएगा, माइनस का 35 प्लस में यहाँ पे 5 मल्टीप्लाई 0.001 तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का थर्टी फाइव प्लस फाइव की मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point zero zero five हो गया। तो यहाँ पे माइनस के थर्टी फाइव में से zero point zero zero five subtract करो तो क्या आएगा, माइनस का thirty four point nine nine five, ये आंसर आ गया। Find the approximate change in the volume V of a cube of side x meter caused by increasing the side by one percent. यहाँ पे क्या कहा है, मान लो एक क्यूब है आपके पास, एक क्यूब ड्रॉ करते हैं, अच्छे से समझ में आएगा। ये मान लो क्या है, एक क्यूब है, और उसने क्या कहा है, जो ये क्यूब है इसकी साइड एक्स मीटर है, अगर इसकी साइड को हम क्या कर दे वन परसेंट से इंक्रीज कर दे तो इस क्यूब का वॉल्यूम कितना इंक्रीज हो जाएगा ये फाइंड आउट करना है। समझ में आया क्वेश्चन? देखो भाई, सबसे पहले देखो साइड ऑफ क्यूब कितनी दे रखी है हमें, side of cube equal to x metre दे रखी है। कितनी दे रखी है, इसको एम टी आर लिख लो, एक्स मीटर। उसके बाद देखो साइड कितनी इंक्रीज हुई है, वन परसेंट, मतलब पहले एक्स थी उसका वन परसेंट इंक्रीज हो गई। तो यहां पे देखेंगे increase in side, increase in side, कई बार डिक्रीज ले देता है, डिक्रीज करेंगे तो माइनस होगा, इंक्रीज करेंगे तो प्लस हो जाएगा। क्या हुई है, वन परसेंट, किसकी, एक्स की, वन परसेंट ऑफ एक्स। अब इसको लिखते कैसे है, वन परसेंट का मतलब one by hundred, of x का मतलब मल्टीप्लाई बाय एक्स। तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास यहां पे zero point zero one x. समझ में आ गई ना बात? किसी भी चीज में इंक्रीज करते हैं, वन परसेंट ऑफ क्या है, एक्स का वन परसेंट इंक्रीज हुआ है, प्लस नहीं करेंगे, ये तो मैंने समझाने के लिए बताया था कि एक्स में वन परसेंट ऐड कर देंगे। ऐसे कर लो या ऐसे कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यही करना है। वन परसेंट ऑफ एक्स हमारा क्या हो गया, इंक्रीज, तो मतलब चेंज इन साइड जो आ गया वो आ गया zero point zero one x. ये किसकी वैल्यू आई है, डेल्टा एक्स की। किसकी वैल्यू आई है, डेल्टा एक्स की। अगर इसको हम एक्स के अंदर जोड़ देंगे तो हमारे पास वो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस डेल्टा एक्स आ जाएगा। तो वो हमें नहीं चाहिए, हमें तो चेंज इन साइड चाहिए कि कितनी इंक्रीज हुई है, zero point zero one x हुई है। अब वॉल्यूम की बात कर रहा है तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब देख लो, वॉल्यूम ऑफ क्यूब किसके इक्वल होता है, v equal to x cube. अब मैंने बताया था पहले क्या करेंगे, डेरिवेटिव निकालेंगे, अगर कोई भी स्मॉल चेंज हो रहा है तो यहां पे डेरिवेटिव करेंगे वॉल्यूम का, तो dv by d x into delta x क्या होगा, dv by d x into delta x, इससे ही हमारा आंसर आएगा। अब यहां पे ये हमने अगर डेल्टा v निकालना है तो delta v is equal to क्या हो जाएगा, dv by d x into delta x के। अब वॉल्यूम का डेरिवेटिव करो, क्या होगा, एक्स क्यूब का d by d x of x cube into delta x. अभी समझाऊंगा इसको, चिंता ना करो। इसका derivative three x square into delta x, delta x की वैल्यू क्या है, zero point zero one x.
ये आ गया। इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ पे थ्री की 0.01 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.03 एक्स क्यूब, ये आ गया मेरा अप्रोक्सीमेट चेंज इन वॉल्यूम, ये आंसर हो गया। Find the approximate change in the surface area of a cube of side x meter caused by decreasing the side by 1%. यहां पे क्या कहा है हमें कि हमें change in surface area find out करना है ऑफ ए क्यूब, जिसकी साइड हमें एक्स मीटर दे रखी है और जो है वो डिक्रीज हो जाती है 1% से। अगर साइड डिक्रीज हो जाए 1% से तो उसके अंदर जो चेंज इन एरिया होगा सरफेस एरिया के अंदर, वो हमने फाइंड आउट करना है। आ गया समझ में क्वेश्चन? सबसे पहले देखो साइड ऑफ द क्यूब हमने क्या दे रखी है, side of cube equal to x metre. अब डिक्रीज इन साइड देखो क्या है, पहले में इंक्रीज था, इसमें क्या है डिक्रीज इन साइड। 1% से डिक्रीज हुई है तो क्या होगा 1% ऑफ एक्स, साइड का ही तो 1% डिक्रीज हुई है, तो इसको क्या लिखेंगे हम 1 बाय हंड्रेड मल्टीप्लाई एक्स, तो ये किसके इक्वल आ गया 0.01 एक्स। तो यहां पे डेल्टा एक्स किसके इक्वल हो गया हमारा माइनस का 0.01 एक्स, क्योंकि डिक्रीज हो रही है इसलिए नेगेटिव लेके चलेंगे। समझ में आ गई बात? ये चेंज इन साइड आ गया, डेल्टा एक्स का मतलब क्या है चेंज इन साइड। अब सरफेस एरिया ऑफ क्यूब का फॉर्मूला लिखो, सरफेस एरिया ऑफ क्यूब क्या होगा S equal to six x square. हमें क्या निकालना है बच्चों, हमें निकालना है delta S, change in surface area, तो किसके इक्वल होगा ds by d x into delta x होगा या नहीं? ध्यान से देखो, delta S by delta x is equal to किसके होगा ds by d x के। तो यहां पे डेल्टा एस की वैल्यू निकालनी है, डेल्टा एक्स की इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब देखो यहां पे d by d x of S क्या है हमारा six x square into delta x क्या है हमारा माइनस का zero point zero one x. Simplify कर लो इसको, सिक्स एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करेंगे तो क्या हो गया ट्वेल्व एक्स मल्टीप्लाई माइनस का zero point zero one x, इसकी मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे ट्वेल्व की इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का zero point one two x की एक्स से multiply x square into metre square लिख देंगे। If the radius of sphere is measured as 7 meter with an error of 0.02 meter, then find the approximate error in calculating its volume. उसने क्या कहा है कि रेडियस ऑफ स्फीयर को मेजर करते टाइम कितने एरर आती है, 0.02 मीटर की एरर हो जाती है, गड़बड़ हो जाती है हमें मेजर करते टाइम। तो हमने बताना है अगर इतनी एरर हो जाए तो वॉल्यूम के अंदर क्या इफेक्ट पड़ेगा। समझ में आ गई बात? क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। ध्यान से देखो, सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, रेडियस ऑफ स्फीयर दे रखा है, तो यहां पे क्या लिखेंगे, रेडियस ऑफ घबराना नहीं है क्वेश्चन को देख के। रेडियस ऑफ स्फेयर, उसको हम स्मॉल are से मान लेते हैं, वो सेवन मीटर दे रखा है। एरर कितनी है, एरर इन रेडियस, ये लिखेंगे एरर इन रेडियस। अब एरर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, डेल्टा आर से, वो हमें ऑलरेडी दे रखी है 0.02 मीटर। ठीक है, एरर को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डेल्टा से, फिजिक्स के अंदर सीखा है हमने, ठीक है, क्लास इलेवेंथ में। ये हो गया हमारा डेल्टा आर 0.02 मीटर। अब वॉल्यूम की बात कर रहा है तो वॉल्यूम ऑफ स्फेयर किसके इक्वल होता है, वॉल्यूम ऑफ स्फेयर, स्फेयर है ना, ध्यान से देख लो, फॉर्मूले पता होना चाहिए भाई, four by three pi r cube. तो यहां पे चेंज इन वॉल्यूम निकालना है हमें, मतलब डेल्टा वी फाइंड आउट करना है क्या होगा। तो यहां पे देखो किसके रिस्पेक्ट में फंक्शन है, आर के रिस्पेक्ट में, तो delta V by delta r is equal to किसके होगा, dv by d r के। हमने डेल्टा वी निकालना है तो डेल्टा वी किसके इक्वल हो जाएगा, dv by d r into delta r, होगा या नहीं होगा। अब देखो delta V equal to d by d r of volume का फॉर्मूला क्या है, four by three pi r cube, इसका होगा डेरिवेटिव इंटू डेल्टा आर की वैल्यू क्या है, 0.02, पुट कर दी, बस सिंप्लीफाई करेंगे इसको। डेल्टा वी इक्वल टू क्या हो गया, four by three pi r cube का करो डेरिवेटिव, तो ये क्या हो गया, four by three pi as it is, r cube का करेंगे तो इंटू में थ्री आर स्क्वायर और मल्टीप्लाई 0.02, थ्री से थ्री कट गया हमारा, तो यहाँ पे delta V is equal to किसके आ गया बच्चों, यहाँ पे फोर की 0.02 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया ये, फोर की 0.02 से मल्टीप्लाई ये आ गया 0.0, और टू की मल्टीप्लाई करेंगे फोर टू जा एट, और pi into r square, r की वैल्यू क्या दे रखी है सेवन, तो सेवन का स्क्वायर कर लेंगे। सेवन का स्क्वायर क्या हो गया, delta V is equal to forty nine multiply zero point zero eight into pi. अब 49 की 0.08 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, 3.92 पाई मीटर क्यूब। वॉल्यूम की बात कर रहा है तो मीटर क्यूब में आंसर होगा। If the radius of sphere is measured as 9 metre with an error of 0.03 metre, then find the approximate error in calculating its surface area. यहां पे क्वेश्चन में क्या कहा है कि रेडियस ऑफ स्फेयर जो है वो मेजर किया गया है 9 मीटर और उसको मेजर करते टाइम एरर आ गई 0.03 मीटर की। Then find the approximate error in calculating its surface area. तो सरफेस एरिया जो हमने मेजर किया है इसकी हेल्प से, उसमें कितनी एरर आई होगी ये फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले देखो radius of sphere, radius of sphere कितना दे रखा है, r equal to nine metre. Error कितनी है हमारी, एरर इन रेडियस, रेडियस के अंदर एरर कही है तो डेल्टा आर हमें दे रखा है 0.03 मीटर। ये बात क्लियर हो गई यहां पे। अब सरफेस एरिया की बात कर रही है, कर रहा है यहां पे, तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर S equal to four pi r square, यही होता है। हमने अब क्या निकालना है, डेल्टा एस फाइंड आउट करना है। तो कैसे निकलेगा, delta S by delta r is equal to D S by D R. तो यहां पे delta S is equal to किसके हो जाएगा, D S by D R into delta R के। होगा या नहीं होगा, निकालते हैं अब। Delta S is equal to D by D R of S क्या है हमारा four pi r square into में डेल्टा आर की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट जीरो थ्री। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं इसको। Delta S is equal to four pi r square का डेरिवेटिव क्या होगा, आर स्क्वायर का टू आगे आएगा, फोर टू जा eight pi r multiply zero point zero three. एक तो ये आंसर आ गया। दूसरा, उसने रेडियस मेंशन किया है बच्चों नाइन मीटर, अगर ना कर रखा हो तो यही आंसर छोड़ना था हमें इसकी इससे मल्टीप्लाई करके। अब at radius r is equal to nine metre हो तब तो delta S is equal to किसके हो जाएगा हमारा एट पाई मल्टीप्लाई यहाँ पे nine multiply zero point zero three. तो delta S is equal to किसके आ गया हमारा एट पाई मल्टीप्लाई नाइन की मल्टीप्लाई करो जीरो पॉइंट टू सेवन हो गया। जीरो पॉइंट टू सेवन की एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो delta S is equal to क्या आ गया मेरे पास two point one six pi metre square. कितना आ गया two point one six pi metre square. ये आंसर आ गया मेरे पास। सबसे पहले देखो फंक्शन क्या दे रखा है हमें, f x equal to three x square plus fifteen x plus five. Statement तो पढ़ी नहीं हमने। If f x equal to this then approximate value of f of three point zero two is, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। एफ ऑफ थ्री की निकालनी होती डायरेक्ट थ्री पुट करते आंसर आ जाता। हमें निकालनी है एफ ऑफ थ्री पॉइंट जीरो two की। इसको ब्रेक कर लो, f of three plus zero point zero two, ऐसे कर सकता हूं या नहीं ब्रेक। तो इसको कंपेयर कर लेंगे हम ट्रू वैल्यू से और एरर वैल्यू से। F x plus delta x, x equal to क्या हो गया थ्री और डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या हो गया हमारा जीरो पॉइंट जीरो टू। सबसे पहला काम क्या है, हमें चेंज इन वैल्यू निकालनी है, इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा। एफ डैश एक्स देखते हैं क्या आएगा, थ्री टू जा six x plus fifteen, x का वन और फाइव का जीरो, एफ डैश एक्स आ गया मेरे पास। अब हमें निकालना है f of x plus delta x, तो ये किसके इक्वल होगा, एफ एक्स प्लस में डेल्टा एफ एक्स के। हमें एफ एक्स निकालना है, डेल्टा एफ एक्स निकालना है। पहले हम एफ एक्स फाइंड आउट कर लेते हैं। F x is equal to क्या होगा हमारा, क्या दे रखा है three x square plus fifteen x plus five. हमने किस पे निकालना है, थ्री पे, तो f of three equal to क्या हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री का square plus fifteen into three plus five. तो क्या आ गया, थ्री का स्क्वायर नाइन थ्री जा twenty seven plus forty five plus five, ये क्या हो गया फोर्टी फाइव और फाइव फिफ्टी और ट्वेंटी सेवन ऐड करेंगे तो सेवेंटी सेवन। अब यहां पे देखो हमें डेल्टा एफ एक्स निकालना है। डेल्टा एफ एक्स किसके इक्वल होता है हमारा, f dash x into delta x के।
इसको भी कैलकुलेट कर लो। यहाँ पे एफ डैश एक्स कितना था हमारा, सिक्स एक्स प्लस फिफ्टीन और इंटू में डेल्टा एक्स की वैल्यू देखो क्या है, जीरो पॉइंट जीरो टू, इसको मल्टीप्लाई में लिख लो। एक्स की वैल्यू थ्री पुट करेंगे यहाँ पे तो क्या हो गया, six into three plus fifteen, इसकी मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट जीरो टू से, तो सिक्स थ्री जा एटीन और फिफ्टीन कितना हो गया हमारा thirty three, multiply zero point zero two, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। तो हमारा f of x plus delta x किसके इक्वल आ गया बच्चों, एफ एक्स की वैल्यू क्या आई थी सेवेंटी सेवन और प्लस में जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, तो आंसर क्या आ गया seventy seven point six six. The approximate change in the volume of a cube of side x meter caused by increasing the side by three percent. यहां पे क्या कहा है कि एक क्यूब है जिसके अंदर अगर साइड को थ्री परसेंट इंक्रीज कर दिया जाए तो वॉल्यूम के अंदर क्या चेंजमेंट आएगा, ये हमने फाइंड आउट करना है। ठीक है, सबसे पहले देखो साइड ऑफ द क्यूब क्या है, एक्स मीटर दे रखी है, तो यहां पे लिखेंगे side of cube equal to x metre. Volume of cube, volume of cube capital V is equal to क्या हो जाएगा, क्या होता है वॉल्यूम ऑफ क्यूब, साइड का क्यूब होता है, एक्स क्यूब हो गया। अब देखो साइड कितनी इंक्रीज हुई है, थ्री परसेंट, तो यहां पे लिखेंगे increase in side, increase in side is equal to three percent of x, क्योंकि साइड का इंक्रीज हुआ है तो थ्री परसेंट ऑफ एक्स करेंगे, तो यह कितना हो गया three by hundred into x, तो ये किसके इक्वल आ गया जीरो पॉइंट जीरो थ्री x के इक्वल। और ये क्या हुआ हमारा डेल्टा एक्स की वैल्यू आई है, क्योंकि साइड इतनी इंक्रीज हुई है तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री एक्स आ गई। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें वॉल्यूम निकालना है, तो देखो डेल्टा वी फाइंड आउट करना है हमें, तो delta V by delta x is equal to किसके होगा, D V by D x के। तो delta V is equal to किसके हो गया, d V by d x into delta x. अब वैल्यू पुट करो, तो यहां पे delta V is equal to d by d x of volume का फॉर्मूला क्या है, x cube into delta x. तो delta V is equal to क्या आ गया, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव करेंगे three x square into delta x की वैल्यू क्या है बच्चों, zero point zero three x. Multiply कर लो इसकी, delta V is equal to three की इससे मल्टीप्लाई करेंगे zero point zero nine, x square की एक्स से मल्टीप्लाई एक्स क्यूब, और वॉल्यूम किस में आता है, मीटर क्यूब में, तो ये आ गया zero point zero nine x cube metre cube. तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, C option is the correct option. समझ में आ गया, क्लियर है? कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अपने जूनियर्स को भी बताइए, एट्थ नाइन्थ टेंथ इलेवंथ के बच्चों को। Thank you students.